स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि डिबेंचर्स को तीन बेसिस पर जारी किया जा सकता है, at par, on premium, on discount. Now at par क्या होता है? मान लीजिए फेस वैल्यू डिबेंचर की है सौ रुपये और सौ रुपये में ही डिबेंचर जारी किया जाता है तो वो कहलाएगा issue of debenture at par. अब ऑन प्रीमियम क्या होता है? मान लीजिए फेस वैल्यू डिबेंचर की है सौ रुपये और उसको यदि एक सौ दस रुपये में जारी किया जाता है तो दस रुपये प्रीमियम ले रही कंपनी, ये कहलाएगा issue of debenture on premium. तीसरा केस है ऑन डिस्काउंट। मान लीजिए सौ रुपये फेस वैल्यू है डिबेंचर की और नब्बे रुपये में जारी कर रही है कंपनी, तो दस रुपये का डिस्काउंट दे रही है कंपनी, तो ये कहलाएगा issue of debentures on discount. जहाँ तक प्रीमियम पे इश्यू करने का सवाल है, ये जो भी प्रीमियम प्राप्त करती है कंपनी, इसको एक स्पेसिफिक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है जिसे हम सिक्योरिटीज़ प्रीमियम अकाउंट कहते हैं। तो जो भी प्रीमियम की राशि होगी वो सिक्योरिटीज़ प्रीमियम अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाए और फिर उस राशि को सिक्योरिटीज़ प्रीमियम में जो क्रेडिट हुई है उसको हम वहीं यूज़ कर सकते हैं जहां पर कंपनी लॉ में हमें अलाउ किया गया है। इसी तरह से नेक्स्ट है ऑन डिस्काउंट। तो जब भी कंपनी डिबेंचर्स डिस्काउंट पे जारी करती है तो एक खाता खुलता है discount on issue of debenture. ये जो भी डिस्काउंट दिया जाता है ये इस खाते में डेबिट होता है, discount on issue of debenture, और ये एक प्रकार का लॉस है। इसको बाद में कंपनी अपने लाभ हानि खाते में से या कैपिटल प्रॉफिट में से राइट ऑफ करती है। तो इस प्रकार से डिबेंचर इन तीन बेसिस पे जारी किए जा सकते हैं। अब इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे issue of debentures to vendor of assets. देखिए, बहुत बार ऐसा होता है कि कंपनी कैश के लिए डिबेंचर जारी नहीं करती है। मान लीजिए किसी व्यक्ति से वो कोई संपत्ति खरीदती है तो उस संपत्ति के भुगतान के बदले में कैश नहीं देकर कंपनी उसको डिबेंचर दे सकती है। तो ये कहलाता है issue of debenture to vendor of assets. अब इस केस में अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा?
सबसे पहले जब हम एसेट्स खरीदेंगे तो जो एसेट्स खरीदने की नॉर्मल एंट्री है वो ही होगी, और वो एंट्री होगी assets account debit to vendors account. ये तो एसेट्स परचेज करने की एंट्री हुई। फिर उस एसेट्स का वेंडर को भुगतान करना होगा। भुगतान करने के लिए क्या एंट्री करेंगे? Vendors account debit to debenture account. तो इस प्रकार से कंपनी केवल कैश में ही डिबेंचर जारी नहीं करती है। बहुत बार यदि कोई संपत्ति खरीदी है कंपनी ने और उसके पेमेंट के रूप में भी डिबेंचर जारी किए जा सकते हैं। तो आज हमने बेसिस डिबेंचर के डिस्कस किए हैं और वेंडर को जो डिबेंचर जारी किया जाता है उसके बारे में डिस्कस किया है। कल के लेक्चर में हम इससे आगे डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।